अवचेतन मन से बीमारी को ठीक करना मुश्किल लगता है, लेकिन ऐसा नहीं है। अपने मन को अच्छे विचारों से खिलाना जो हमें अच्छा स्वास्थ्य, शान्ती और सद्भाव प्रदान करता है, वो तरीका है जिसके माध्यम से हमारा शरीर और मन सद्भाव और प्रभावी धन से कार्य कर सकता है। हमारे जीवन के तनाव पूर्ण दोर में हंकाम, धमकियों, सामाजिक मुद्दों और महामारी की निरंतरता में रहते हैं। इसने सभी को इस तरह प्रभावित किया है कि तनाव का स्थर बढ़ गया है जिसे ताला नहीं जा सकता था। जब हम तनाव में होते हैं, तो हमारा मस्तिष ठीक से जुड़ नहीं पाता है या हमें सही प्रतिक्रिया नहीं दे पाता है और हम सही निलनाई लेने में परेशानी मैसूस करते हैं। उप्चार के सरल लेकिन सबसे प्रभावी तरीकों में से एक है दर को जाने देना या उसका सामना करना। पुराने आगात और घटनाएं बस दोहराती रहती हैं। कभी कभी ये हमें एक छोटा अचानक प्रिगर देता है। इसके जरिये ऐसी घटना को भूल पाना मुश्किल हो जाता है। यदि कोई पुराना विचार या घटना आपको लंबे समय से परेशान कर रही है। तो आपको उन्हें किसी ऐसे व्यक्ति के साथ साजा करना शुरू कर देना जाहिए। जिस पर आप सबसे अधिक विश्वास करते हैं।